सिवान में फिर्स जहरली शराब से लोगों की मौत हो गई है जा शकरवार सुबह तक तीन लोगों की मौत की बात सामने आई है लोगों का कहना है कि तीनु ने शराब पार्टे की थी जा तावियत बेंगरने की अस्पताल में भर्ण टी करवाए गया जहां इलाज के दौरान तीनों की मौत हो गई जहां तीन-तीन मौत के बाद फिर से हड़कम बच गया है मौत का अकड़ा बढ़ सकता है वही अस्पताल में कुछ लोगों का इलाज चल रहा है जहां कटना लकड़ी नभी गंच में हुई है इस मामले में थानेदार अजीत कुमार सिंग ने पताया कि तीन लोगों की मौत की सूचना मिली है मौत का कारण अब तक इस पश्ट नहीं हो पाया है वही पोस्मादम रिपोर्ट आने के बाद ही सारी बात इस पश्ट हो पाएगी पुलिस टीम मामले की गंबीरता से जाच कर रहे हैं रूस में ब्रिक्स की बैठा के एक महिने से भी कम अंतराल के बाद प्रिधान मंत्री नरिंद बूदी की चीनी राश्पती शी जिन पिक से जी ट्वांटी शिकर संविलन में एक और मुलाकात हो सकती है गल्वा गाती संगर्श की आज धीमी होने की कारण वास्तवे नेंतरन रेखा यानि एलेसी पर दोनों दीशों के बीच बहतर समन्वे के बीच या मुलाकात एहम सावित हो सकती है जा सरकारी सूत्रों का कहना है कि दोनों ही ओर से शिकर संविलन के इतर मुलाकात की संभावना तलाशी जा रही है इसी पर सरकारी सूत्र ने कहा कि फिलहाल चीन जी ट्वांटी शिकर संविलन के इतर दोन नेताओं के बीच मुलाकात का एक चुक है में मुलाकात की संभावना तलाशने के लिए इससे जुड़ी तयारें भी की जा रही है अगर मुलाकात कुई तो दोनों देश पर्यावरण, वैश्वेक, अर्थवेस्था और सुरक्षा से जुड़ी चुनौतियों पर बातची करेंगे इस दोनान देपक्षी व्यापार चर्चा के केंद में रह सकता है चुकि इस बीच अमेरिका में सत्ता परिवर्दन के बाद नए साल में पूरी दुनिया में नया परिद्रश्य पैदा होगा यूकरेन युद्ध को लेकर भी नई सिती पैदा हो सकती है और इन परिश्टियों में जुन पिंग मोदी की मुलाकात बेहतर एहम सापित हो सकती है